हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे आईपीसी की धारा 323 और धारा 324 के बारे में। मैंने इससे संबंधित यानी कि उपहति और घोर उपहति से संबंधित पिछली वीडियो बनाई है। आप उस पिछली वीडियो को जो है देखें। वो जो वीडियो है धारा 319 से लगा करके धारा 322 तक की वीडियो है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो वो वीडियो आपको उपलब्ध हो जाएगी। यहाँ पर क्लिक करके आप पहले उस वीडियो को देख लें। उस वीडियो को समझना इसलिए आपको आवश्यक है ताकि आप उपहति और घोर उपहति को की परिभाषाओं को समझ जाएं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि उपहति और घोर उपहति जितने भी दंड के प्रावधान हैं वो इससे अगली धाराओं में हैं। तो हम आज उन धाराओं में से सिर्फ दो धाराओं को कवर कर रहे हैं, धारा 323 और धारा 324 के बारे में। हम बात करते हैं आईपीसी की धारा 323, इसमें किस प्रकार के दंड के प्रावधान हैं हम यहाँ पर बात करते हैं। तो कोई व्यक्ति स्वेच्छा से, धारा 323 की हम बात कर रहे हैं, कोई व्यक्ति स्वेच्छा से यानी कि आशय से यह जानते हुए कि वह किसी को उपहति कारित कर रहा है, यानी कि वो किसी को चोट पहुंचा रहा है, यानी कि जानते समझते हुए कोई व्यक्ति किसी व्यक्ति को चोट पहुंचाता है तो उसको जो है इस धारा के अंतर्गत जो है एक वर्ष तक की सजा हो सकती है, या फिर उसको जो है एक हजार रुपये से जुर्माने से दंडित किया जा सकता है, या फिर दोनों से भी दंडित उसको किया जा सकता है। इस प्रकार से इस धारा में बताया गया है। हम इसको पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है। क्या है? स्वेच्छया उपहति कारित करने के लिए दंड। क्या दंड है? उस दिशा, उस दशा के सिवाय, कौन सी दशा? जिसके लिए धारा 324 में उपबंध है। धारा 324 यानी कि अगली धारा जो हम समझेंगे उसमें जो उपबंध है उसको छोड़ने के, छोड़ करके बाकी जो भी है वो इस धारा के अंतर्गत दिया गया। जो कोई स्वेच्छया से उपहति कारित करेगा यानी कि जानबूझकर चोट पहुंचाएगा, वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से यानी कि सश्रम कारावास और साधारण कारावास दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष हो सकेगी दंडित किया जाएगा, या जुर्माने से जो एक हजार रुपए तक का हो सकेगा दंडित किया जाएगा, या दोनों से दंडित किया जाएगा। न्यायालय के विवेक के ऊपर डिपेंड करता है, एक साल से अधिक की सजा नहीं होगी और एक हजार रुपए से अधिक का जुर्माना नहीं होगा इस धारा, इस धारा के अंतर्गत। अब हम बात कर लेते हैं कि यदि कोई मतलब धारा 323 के अंतर्गत जो है दंड किन किन को मिल सकता है। मान लेते हैं कि किसी व्यक्ति ने किसी को चोट पहुंचाने के लिए चांटा मार दिया तो वो धारा 323 के अंतर्गत अपराधी है।
यदि किसी ने धक्का मार दिया या ईंट फेंक के मार दी या पत्थर फेंक के मार दिया या जो है चांटा, थप्पड़, मुक्के, लात, घूसे, इनके द्वारा यदि मारपीट की गई है तो वह इस धारा के अंतर्गत दंडनीय अपराध करने योग्य है और इस धारा के अंतर्गत जो है उसको एक वर्ष की सजा और एक हजार रुपये तक का जुर्माना उसको हो सकता है। यहाँ पर गंभीर चोट की बात नहीं कही गई है, यहाँ सिर्फ साधारण चोट की बात की गई है। अब हम बात करते हैं आईपीसी की धारा 324 के बारे में। क्या कहती है आईपीसी की धारा 324? खतरनाक आयुध या साधनों द्वारा स्वेच्छा से उपहति कारित करना। खतरनाक आयुध कौन-कौन से होते हैं? खतरनाक आयुध का मतलब होता है कि खतरनाक हथियार। मतलब कैसे खतरनाक हथियार? जैसे बंदूक, तलवार, फरसा या ऐसे कोई भी हथियार जिसके द्वारा आप किसी को मार दो तो मर जाए। इतने तेज दो धा, जो धारदार हथियार हैं, ऐसे हथियारों को अपन खतरनाक आयुध बोलते हैं। कोई आग का गोला, अग्नि, आग के द्वारा भी आप किसी को नष्ट कर सकते हैं। आग के गोले से ही मतलब नहीं, आग का सरिया या आग किसी भी प्रकार की, उसको भी आप जो है इसमें ले सकते हैं। इसके अलावा मैं कौन सा, जैसे एसिड वगैरह, किसी लड़की के ऊपर एसिड फेंक दिया, तो ये जो, ये भी खतरनाक आयुध की ही श्रेणी में आते हैं। हम इसको पढ़ लेते हैं, समझ लेते हैं, लेकिन इन आयुधों से यानी कि इन हथियारों से किसी को गंभीर चोट नहीं पहुंचाना है, किसी को मारा नहीं, लेकिन उपहति कारित कर दी यानी कि चोट पहुंचा दी। मान ले गोली चलाई और गोली किसी को जो है थोड़ा सा टच करते हुए निकल गई, यानी कि साधारण चोट पहुंचाते हुए निकल गई, तो ये धारा 324 के अंतर्गत अपराधी होगा फिर वो व्यक्ति। किसी ने जो है एसिड फेंका लेकिन वो जो है थोड़ा सा ही नुकसान कर पाया, उसका पूरा नुकसान नहीं कर पाया, लेकिन यदि वो पूरा एसिड उसके मुंह पे चला जाता तो ज़्यादा नुकसान हो जाता, तो ये गंभीर उपहति हो जाती। लेकिन साधारण मतलब कि हथियार तो गंभीर हैं, हथियार तो खतरनाक हैं, लेकिन उनके द्वारा साधारण चोट पहुंचाई गई है। धारा 324 में इसके बारे में बताया गया। उसके लिए सजा का जो प्रावधान है हम उसके बारे में भी पढ़ लेते हैं। उसमें सजा का जो प्रावधान है कितना है, वो सजा का प्रावधान है 3 वर्ष का, और जुर्माने से भी है, मतलब या तो जुर्माना हो जाएगा या 3 साल तक की सजा हो जाएगी, या दोनों भी हो सकते हैं, ऐसा इसमें बताया। हम इसको एक बार पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या लिखा हुआ है।
उदाहरण के लिए उस दिशा के, उस दशा के सिवाय, उस दशा के सिवाय मतलब कौन सी वाली दशा, जिसके लिए धारा 324 34 में उपबंध है, धारा 334 में उपबंध है। अब आप समझ रहे होंगे धारा 334 में कौन से उपबंध है, तो अगली सीरीज के वीडियो में हम धारा 334 के बारे में बताएंगे, लेकिन थोड़ा सा हम इस वीडियो में भी बता देते हैं क्योंकि यहाँ पर इसका उल्लेख आया, मतलब गंभीर प्रकोपन जो है वो धारा 334 में दिया गया। हम बात करते हैं जिसके लिए धारा 334 में उपबंध है, ऐसी चीज को छोड़ दें तो कौन-कौन सी चीजें, जो कोई असन, वेदन या काटने के किसी उपकरण द्वारा, यानी कि वेदने के द्वारा, चोट पहुंचाने के द्वारा या काट देने के द्वारा ऐसे किसी उपकरण हैं जो इस प्रकार का काम करते हैं, तो क्या किसी ऐसे उपकरण द्वारा जो आक्रामक आयुध के तौर पर लाया, उपयोग में लाया जाए, कोई भी ऐसा उपकरण जो कि आक्रामक रूप से यानी कि भयंकर रूप से, खतरनाक रूप से जो है उपयोग में लाया जाए, और कैसा, कैसा वाला हथियार हो जिससे मृत्यु कारित किया जाना संभाव्य हो, मतलब आदमी को मार ही दो इतनी तेज खतरनाक वाला हथियार, या अग्नि या किसी तत्, तत्, तप्त पदार्थ, तप्त मतलब तपता हुआ कोई पदार्थ, लोहा, गरम सरिया, कुछ भी, या किसी विष, विष यानी कि जहर, जहर से भी कोई व्यक्ति मर सकता है, इसलिए इसको भी जो है खतरनाक आयुध में रखा गया। या किसी संक्षारक पदार्थ, संक्षारक पदार्थ यानी कि एसिड वगैरह, एसिड से किसी, एसिड किसी के मुंह पे फेंक देना या हाथ पांव पे फेंक देना, मतलब इस प्रकार का, वो ऐसे हथियारों द्वारा, या किसी विस्फोटक पदार्थ, बम वगैरह रखा हुआ, अब किसी विस्फोटक पदार्थ द्वारा या किसी ऐसे पदार्थ द्वारा जिसका श्वास में आना या जाना या निगलना या रक्त में पहुंचना मानव शरीर के लिए हानिकारक है, या किसी जीव जंतु द्वारा स्वेच्छा से उपहतिकारित करना। जीव जंतु द्वारा मतलब जीव जंतु यानी कि कुत्ता, शेर, शेर जैसे मान लें, शेर ज्यादा खतरनाक है, तो ऐसे किसी सांप, बिच्छू, ये जो खतरनाक जीव जंतु हैं इनके द्वारा, यानी कि या जीव जंतु द्वारा स्वेच्छया उपहति करेगा। उपहति की बात है यहां पर, साधारण चोट की बात है, गंभीर चोट की बात नहीं है।
शेर आया और शेर ने पंजा मार दिया इस प्रकार से। तो कुल मिला के ऐसे खतरनाक हथियार, इन सभी को खतरनाक हथियार कहा गया है। तो खतरनाक आयुध या साधनों से स्वेच्छया यानी जानते बूझते उपहति यानी कि साधारण चोट पहुंचाना। तो यदि कोई व्यक्ति ऐसा करेगा, वह दोनों में से किसी भी भांति के कारावास से जिसकी अवधि तीन वर्ष हो सकेगी या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा, यानी कि तीन साल से अधिक की सजा नहीं होगी। दोनों में से किसी भी भांति का कारावास मैंने आपको समझा दिया है, साधारण कारावास और कठोर कारावास दोनों में से कोई सा भी। यहां पर हमने इन चीजों को समझा। अब हम थोड़े से उदाहरणों को देख लेते हैं, यानी कि जो हथियार हैं वो खतरनाक होने चाहिए और जिनके द्वारा चोट साधारण पहुंचाई जानी चाहिए तो धारा 324 लागू होती है। लेकिन यदि खतरनाक हथियार हो और खतरनाक ही चोट पहुंचाई जाए तो वो धारा 326 में आता है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। और इस प्रकार के वीडियो को यदि आप देखना चाहते हैं, आगे नेक्स्ट वीडियो देखना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर क्लिक कर दें, यहाँ पर आपको नेक्स्ट वीडियो भी मिल जाएगा जो धारा 325 से आगे जाएगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं धारा 324 तक के कुछ उदाहरण ले लेते हैं। मतलब कि हथियार तो खतरनाक है लेकिन चोट साधारण पहुंचाई गई है। तो देख लेते हैं, किसी युवा लड़की के चेहरे पर तेजाब फेंकना, यानी कि कोई लड़की है उसके मुंह पे तेजाब वगैरह फेंकना, तो ये जो है धारा 324 के अंतर्गत आएगा। और ये मैं आपको बता दूं कि ये अनिल कुमार पांडे बनाम स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश के मामले में निर्धारित किया गया था, किसी युवा लड़की पर तेजाब फेंकने का मामला। अगला हम देखते हैं कौन सा, आंगन में गोली दागने से किसी व्यक्ति को साधारण चोट कारित होना, यानी कि आंगन में गोली चलाई और जिससे किसी व्यक्ति को साधारण चोट पहुंची, तो ये भी जो है धारा 324 के अंतर्गत अपराध होगा। ये जो मामला है ये कुंदन सिंह बनाम स्टेट ऑफ पंजाब के मामले में, ये सन उन्नीस सौ बयासी का केस है, एस सी सी दो सौ तेरह के मामले में ये निर्धारित किया गया था कि 324 के अंतर्गत दंड दिया गया था। अब हम बात करते हैं अगला और एक और, गोली के छर्रे से किसी व्यक्ति को साधारण चोट कारित हो जाना, यानी कि गोली का जो छर्रा निकला उसके द्वारा साधारण चोट पहुंची, तो ये भी धारा 324 के अंतर्गत कवर किया गया। और ये जो है मैं आपको बता दूं कि ये जो है वेदपाल बनाम स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश उन्नीस सौ सतासी एस सी सी पाँच सौ संतानवे वाले मामले में इसको निर्धारित किया गया है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो यदि पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें।
और वीडियो को जो है सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये सारी ये सारी जानकारी आपको फ्री में उपलब्ध है और इसकी पूरी एक सीरीज तैयार की जा रही है आईपीसी की। तो आईपीसी की सीरीज बना करके प्लेलिस्ट एक तैयार कर दी जाएगी। प्लेलिस्ट आप उसको सेव करना आपके मोबाइल में ताकि आप आवश्यकता होने पर आईपीसी की सभी धाराओं के बारे में जिस धारा में से जो जानकारी आप चाहते हैं वो आप ले सकें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।